हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे कक्षा दसवीं हिंदी विषय का प्री बोर्ड एग्ज़ाम का जो पेपर है, ठीक है, प्री बोर्ड वाला जो पेपर है सेट द वाला, इसका हम आंसर सॉल्व पूरा करेंगे। आज हम इसको प्री बोर्ड वाले पेपर अभ्यास प्रश्न पत्र सेट द, तो इसमें जो प्रश्न नंबर पहला है, सही विकल्प का चयन कर लिखिए। तो इसमें पहला प्रश्न है, प्रयोगवाद के कवि हैं, तो इसका उत्तर आएगा अज्ञेय। प्रयोगवाद के कवि हैं अज्ञेय। इसके बाद अगला प्रश्न है, तो प्रश्न नंबर जो अगला है वह है, सूरदास भक्ति काल की शाखा के कवि हैं, तो सूरदास भक्ति काल की कृष्ण भक्ति शाखा के कवि है, यह उत्तर आएगा। इसके बाद अगला है, दोहा छंद के द्वितीय और चतुर्थ चरण में मात्राएं होती है, तो इसमें मात्राएं होती है ग्यारह ग्यारह। इसके बाद अगला है, नेताजी की मूर्ति तैयार करने वाले मूर्तिकार का नाम है, तो मूर्तिकार का नाम है मोतीलाल। इसके बाद अगला है, किसी कार्य का करने या होने का बोध कराने वाले शब्द कहलाते हैं, तो वे शब्द कहलाते हैं क्रिया। इसके बाद अगला है, भोलानाथ के पिता आटे की गोलियां गंगा जी में प्रवाहित करते थे, तो इसका उत्तर आएगा पाँच सौ। इसके बाद हम देखेंगे प्रश्न नंबर दूसरा, रिक्त स्थान में सही शब्द का चयन कर लिखिए। इसमें पहला है, विश्व के सकल जन गर्मी से हो रहे हैं, तो वे गर्मी से हो रहे हैं व्याकुल। दूसरा, स्थायी भाव के उत्पन्न होने के कारणों को कहते हैं, तो स्थायी भाव के उत्पन्न होने के कारण होते हैं विभाव। अगला है, कविता के रचना विधान को कहते हैं, तो कविता के रचना विधान को कहते हैं छंद। इसके बाद अगला है, बाल गोविंद भगत पाठ गद्य की विधा के अंतर्गत आता है, तो गद्य की रेखा चित्र विधा के अंतर्गत आता है। इसके बाद अगला है, जिन वाक्यों से किसी कार्य के न होने का बोध हो उसे वाक्य कहते हैं, तो जब न होने का बोध हो तो ऐसे वाक्य होते हैं निषेधवाचक वाक्य। इसके बाद अगला है, सिलीगुड़ी से ही हमारे साथ भी यह नदी, सिलीगुड़ी से ही हमारे साथ थी यह नदी, तो यह नदी थी तीस्ता नदी थी यह। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तीसरा है, सही जोड़ी बनाकर लिखिए। इसमें दो जो स्तंभ और स्तंभ ब है, तो स्तंभ अ में दे रखा आत्मकथ्य कविता, सोलह सोलह मात्राएं, उपन्यास के तत्व, एक प्लेट से लाभ, जो मीठी वाणी बोलता हो और साना साना हाथ जोड़ी। जबकि स्तंभ ब में दे रखा मधु कांकरिया, मृदुभाषी, मन्नू भंडारी, जयशंकर प्रसाद, चौपाई छंद सात और छह। तो इसकी जोड़ी हम बनाएंगे। तो आत्मकथ्य कविता के कवि है जयशंकर प्रसाद, सोलह सोलह मात्राएं चौपाई छंद में होती है। उपन्यास के तत्व होते हैं छह, एक प्लेट सैलाब रचना है मन्नू भंडारी की। जो मीठी वाणी बोलता हो वो मृदुभाषी होता है। और साना साना हाथ जोड़ी रचना है मधु कांकरिया की। तो इस प्रकार से ये जोड़ी बनेगी। इसके बाद हम देखेंगे प्रश्न नंबर चौथा। तो प्रश्न चौथे में पहला है, मुख्य गायक की आवाज़ कैसी होती है? तो इसका उत्तर आएगा, मुख्य गायक की आवाज़ भारी होती है। ठीक है, भारी स्वर में वह गाता है तो भारी होती है। इसके बाद अगला है, आलंबन के अंगों के नाम लिखिए। तो आलंबन के दो अंग हैं, आश्रय आश्रय और विषय। ठीक है, आलंबन के दो अंग हैं, आश्रय और विषय। अगला है, संस्कृत व्यक्ति से क्या आशा है? तो इसका उत्तर होगा संस्कृत व्यक्ति संस्कृत व्यक्ति वह होता है, संस्कृत व्यक्ति वह होता है जो कोई नई खोज करता है, जो कोई नई खोज करता है, उसे हम संस्कृत व्यक्ति कहते हैं। ठीक है, यह इसका उत्तर आएगा, संस्कृत व्यक्ति वह होता है जो कोई नई खोज करता है। इसके बाद अगला है, किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं? तो जो द्वंद्व समास है उसमें दोनों ही पद प्रधान होते हैं, द्वंद्व समास में दोनों ही पद प्रधान होते हैं। इसके बाद अगला है, आम के आम गुठली के दाम लोकोक्ति का क्या अर्थ है? तो इस लोकोक्ति का अर्थ है दोहरा लाभ, दोहरा लाभ, आम के आम गुठली के दाम लोकोक्ति का अर्थ है दोहरा लाभ। इसके बाद अगला है, माँ ने भोलानाथ के घाव पर क्या लगाया? तो माँ ने लगाया था पीसी हुई हल्दी, पीसी हुई हल्दी लगाई थी भोलानाथ के घाव पर, पीसी हुई हल्दी। बाद अगला प्रश्न नंबर पांचवा है, सत्य असत्य कथन लिखिए। इसमें पहला है, फसल कविता हमें कृषि संस्कृति के करीब ले जाती है, तो यह कथन सत्य है। इसके बाद अगला, किसी वस्तु का बड़ा चढ़ाकर वर्णन अन्योक्ति अलंकार में होता है, तो यह असत्य है, क्योंकि बड़ा चढ़ाकर वर्णन तो अतिशयोक्ति में होता है, तो यह असत्य कथन है। इसके बाद अगला, बिस्मिल्लाह खां बांसुरी वादन के लिए जाने जाते हैं, तो यह कथन भी असत्य है, क्योंकि बिस्मिल्लाह खां तो शहनाई वादन के लिए जाने जाते हैं। अगला जो चौथा है, दो पदों के मेल को संधि कहते हैं, तो यह कथन असत्य, यह कथन भी असत्य है, क्योंकि दो पदों के मेल को समास कहते हैं। इसके बाद है, गंतोक का अर्थ पहाड़ है, तो यह कथन सत्य है, गंतोक का अर्थ पहाड़ है। और जो छठा है, अज्ञेय विज्ञान के विद्यार्थी रहे हैं, तो यह कथन भी सत्य है। तो इस प्रकार से हमने प्रश्न नंबर पाँच तक के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर लिए हैं। अब देखेंगे हम प्रश्न नंबर छः। तो प्रश्न नंबर छः में जो दो प्रश्न है अथवा में पहला हिंदी पद्य साहित्य को कितने कालों में विभाजित किया गया है, संवत में उनकी समयावधि लिखिए और इसके अथवा में प्रगतिवादी कोई दो कवियों के नाम और उनकी एक एक रचना के साथ लिखिए। तो दोनों ही आसान है, हम पहले वाले का उत्तर लिखेंगे। तो इसका उत्तर होगा, इसका उत्तर होगा ये चार काल हमें लिखना है। हिंदी जो साहित्य है, हिंदी पद्य साहित्य हम यहाँ लिख देंगे। हिंदी पद्य साहित्य के इतिहास को चार युगों में बांटा गया है। तो इसमें पहला आदिकाल जिसे वीरगाथा काल भी कहते हैं और इसका जो संवत है एक हज़ार पचास से तेरह सौ पिचहत्तर। दूसरा है भक्ति काल जिसे पूर्व मध्यकाल भी कहा जाता है और इसका संवत है तेरह सौ पिचहत्तर से सत्रह सौ। तीसरा काल है रीतिकाल जिसे उत्तर मध्यकाल भी कहते हैं और इसका संवत है सत्रह सौ से उन्नीस सौ। और चौथा आधुनिक काल जिसे हम गद्य काल कहते हैं, ठीक है, जिसे हम गद्य काल भी कहते हैं और इसका संवत है उन्नीस सौ से अब तक। तो ये इसका उत्तर होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, सूरदास अथवा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता की काव्यगत विशेषताएं निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखे, दो रचनाएं और भाव पक्ष। तो हम यहाँ पे सूरदास के की जो दो रचनाएं और भावपक्ष लिखेंगे। दो रचनाएं सूरदास की, सूरसागर और सुरसारावली, और इनका भावपक्ष हम लिखेंगे। सूरदास ने अपने, ठीक है, अपने काव्य में ब्रजभाषा का प्रयोग किया है। भाषा साहित्यिक होते हुए भी बोलचाल के बहुत निकट है। सुर की भाषा में प्रसाद माधुर्य गुण की प्रधानता है। सूरदास के काव्य में उपमा, उत्प्रेक्षा और रूपक अलंकार का प्रयोग किया गया है। इस प्रकार से यदि हम उत्तर लिखेंगे तो हमें पूरे अंक प्राप्त होंगे, क्योंकि हमसे दो ही पॉइंट पूछे गए थे, दो रचनाएं और भाव पक्ष। इसके बाद अगला प्रश्न आठवां है, गोपियों को उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग निहित है अथवा है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद पाठ के आधार पर राम के स्वभाव की कोई दो विशेषताएं लिखिए। तो हम यहाँ जो पहला है इसका उत्तर लिखेंगे, गोपियों को उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग निहित है। तो इसका उत्तर होगा, इसका उत्तर है गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में व्यंग निहित है कि उद्धव वास्तव में भाग्यवान नहीं बल्कि भाग्यहीन है, क्योंकि वे कृष्ण के सौंदर्य व प्रेम रूपी नदी में रहते हुए भी कृष्ण प्रेम से वंचित रह गए हैं। तो इसका उत्तर है। और कक्षा दसवीं के हिंदी विषय के सारे पाठ के प्रश्नोत्तर चैनल की प्लेलिस्ट में उपलब्ध है। बहुत ही आसान भाषा में, यदि आपके पास उत्तर लिखे हुए नहीं तो आप वहां से आसानी से लिखकर याद कर सकते हो। अगला प्रश्न नौ है, कविता का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया और इसके अथवा में फसल को हाथों के स्पर्श की गरिमा और महिमा कहकर कवि नागार्जुन क्या व्यक्त करना चाहते हैं। तो हम इसमें सबसे पहला जो है इसका उत्तर लिखेंगे, कविता का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया और इसका उत्तर होगा, तो इसका उत्तर है, कविता का शीर्षक उत्साह इसलिए रखा गया है क्योंकि यह बादलों की गर्जन और उमड़न घुमड़न से मेल खाता है। बादलों में भीषण गति होती है, उसी से वह धरती के ताप को हरते हैं, अर्थात वर्षा करके पीड़ित प्यासे जन की आकांक्षा को पूरा करके उनके जीवन में आशा, उत्साह और नई चेतना का संचार करते हैं। के बाद अगला प्रश्न है, काव्य की परिभाषाएँ उनके भेद लिखिए अथवा करुण रस की परिभाषा लिखिए। तो हम यहाँ करुण रस की परिभाषा लिख लेते हैं, तो इसका उत्तर होगा, इसका उत्तर है सहृदय के हृदय में स्थित शोक नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव तथा तथा के बाद हमें लिखना पड़ेगा यहाँ संचारी भाव से, तथा, ठीक है, अनुभाव तथा संचारी भाव से, संचारी भाव से संयोग होता है तब वहाँ करुण रस होता है। यह परिभाषा होगी। सहृदय के हृदय में स्थित शोक नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव से संयोग होता है तब वहाँ करुण रस होता है। और यहाँ पर उदाहरण भी दे रखा, लेकिन हमें उदाहरण लिखने की आवश्यकता नहीं क्योंकि प्रश्न में हमसे यह नहीं पूछा है, केवल परिभाषा पूछी, इसलिए हम केवल परिभाषा लिख देंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है, वार्णिक छंद एवं मात्रिक छंद में कोई दो अंतर लिखिए अथवा मानवीकरण अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। तो हम मानवीकरण अलंकार की परिभाषा लिखेंगे। काव्य में जहाँ निर्जीव पदार्थों या वस्तुओं पर मानवीय क्रियाओं या भावनाओं का आरोपण किया जाए वहाँ मानवीकरण अलंकार होता है। काव्य में जहाँ निर्जीव पदार्थों या वस्तुओं पर मानवीय क्रियाओं या भावनाओं का आरोपण किया जाए वहाँ मानवीकरण अलंकार होता है। उदाहरण है, मेघ आए बड़े बंठन के सवर के। तो इस प्रकार मानवीकरण अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित है। इसके बाद अगला प्रश्न नंबर बारह है, किन्हीं दो प्रसिद्ध कहानीकारों के नाम उनकी कहानी के सहित लिखिए अथवा जीवनी और आत्मकथा में कोई दो अंतर लिखिए। तो हम जीवनी और आत्मकथा में अंतर लिखेंगे तो इसका उत्तर होगा, तो इसका उत्तर है जीवनी किसी महापुरुष पर लिखी जाती है, जबकि आत्मकथा स्वयं के जीवन, स्वयं के जीवन पर लिखी जाती है, स्वयं के जीवन पर लिखी जाती है। दूसरा है, दूसरा अंतर है जीवनी सत्य घटनाओं पर आधारित होती है, आत्मकथा काल्पनिक भी हो सकती है। तो हमें दो ही अंतर लिखना और ये दो अंतर हम आसानी से लिख लेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न, स्वयं प्रकाश अथवा मन्नू भंडारी की साहित्यिक विशेषताएं निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखिए। दो रचनाएं और भाषा शैली। तो इन लेखकों का जो जीवन परिचय चैनल की प्लेलिस्ट में उपलब्ध है, आप वहां से आसानी से लिख सकते हो। अगला प्रश्न है, सेनानी न होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे अथवा बालगोबिन भगत के व्यक्तित्व और उनकी वेशभूषा का अपने शब्दों में चित्र प्रस्तुत कीजिए। तो इनके उत्तर भी जो प्रश्नोत्तर वाला जो वीडियो है उसमें आसानी से आप देख सकते हो। कक्षा दसवीं हिंदी विषय के सभी पाठ के प्रश्नोत्तर उसमें हैं।
और अगला प्रश्न नंबर पंद्रह का भी उत्तर आपको वहीं मिल जाएगा। लेखिका मन्नू भंडारी के व्यक्तित्व पर किन किन व्यक्तियों का किस रूप में प्रभाव पड़ा अथवा बिस्मिल्लाह खां को शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक क्यों कहा गया है। इसके बाद जो अगला प्रश्न नंबर सोलह है, निम्नलिखित वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। संसार भर में प्रसिद्ध, तो इसका जो एक शब्द होगा वह हो जाएगा विश्व प्रसिद्ध। विश्व प्रसिद्ध। और जिसकी उपमा न दी जा सके वह हो जाएगा अनुपमेय। अनुपमेय। ये हो जाएंगे एक शब्द में आंसर वाले। और यहाँ पर संधि समास में अंतर भी लिखा जा सकता है। इसके बाद है सत्रह नंबर का प्रश्न, बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं? तो इसका उत्तर भी आप प्लेलिस्ट में से देख सकते हो, दसवीं हिंदी में से। बाद प्रश्न नंबर अट्ठारह है, निम्नलिखित काव्यांश का संदर्भ प्रसंग से भावार्थ लिखिए। रे नप बालक काल बस बोलत तो ही न संभार, धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार। तो ये जो काव्यांश है इनकी भी संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या चैनल की प्लेलिस्ट पर करी हुई, आप आसानी से वहीं से कर लीजिए, जिससे कि आप पूरा अर्थ भी समझ लो। साथ ही जो प्रश्न नंबर 21 है, निम्नलिखित अपठित काव्यांश अथवा गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो यहाँ पर काव्यांश भी दे रखा है और गद्यांश भी दे रखा है। तो ये जो काव्यांश है तो यह है, और सत्य ही राम वहाँ पर पता लगाते मुनिगण से, शबरी की कुटिया तक आए प्रेम रूप के मधुबन से। तो उपयुक्त काव्यांश का उपयुक्त शीर्षक लिखिए। तो यहाँ शीर्षक हो जाएगा यहाँ पर राम। शबरी की कुटिया में कौन आया था? तो यहाँ पर शबरी की कुटिया में राम आए थे। उपयुक्त काव्यांश का भावार्थ लिखिए तो भावार्थ हो जाएगा राम शबरी की खोज करते हुए मुनिगणों से पूछकर शबरी की कुटिया तक पहुँचे थे। वह उनके पास उनके प्रेम के कारण ही उनकी कुटिया तक पहुँचे थे। तो इस प्रकार का यह उत्तर होगा। इसके अथवा वाला हमें जो गद्यांश दे रखा है तो इसको पढ़ के इसके उत्तर देने हैं। तो उपयुक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक लिखिए तो शीर्षक हो जाएगा प्रकृति के नियम। प्रकृति के नियम यह शीर्षक हो जाएगा। प्रकृति के नियम तोड़ने से क्या होगा? तो इसका उत्तर होगा प्रकृति के नियम तोड़ने से, प्रकृति के नियमों को तोड़ने पर भूकंप, अनावृष्टि, अतिवृष्टि, पर्यावरण संकट, जल संकट इत्यादि संकट स्वास्थ्य और जीवन अस्तित्व के संकट को जन्म देंगे। ठीक है, ये सारी परिस्थितियां हो जाएगी यदि हम प्रकृति के नियम को तोड़ेंगे तो।
गद्यांश का सारांश हम आसानी से इसमें से लिख सकते हैं, ठीक है। जो मुख्य मुख्य पॉइंट है वही हमें सारांश में लिखने हैं, तो हम आसानी से लिख लेंगे। इसके बाद जो प्रार्थना पत्र है और पत्र है वह भी चैनल पर उपलब्ध है, आप आसानी से लिख लीजिएगा वहीं से। तो इस प्रकार हमने अब जो पेपर था इसके सारे कठिन प्रश्न हल कर लिए हैं कक्षा दसवीं हिंदी विषय के। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए दसवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।